नमस्ते चिबाई मैं सब को आज फेस्बुक लाइब से थोड़ा अपडेट करना चाहता हूँ लेकिन सबसे पहले मैं प्रणजीत नमशूदर जो सूर्मा से थे जिनका कल रात बेरहमी से हत्या किया गया उनके परिवार को एक बात बोलना चाहता हूँ कि हमारे प्रणजीत नमशूदर हमारा तिप्रा मौथा का वर्यर था और उनका जो बलिदान है, कुर्बानी है, साक्रिफाइस है वो हम नहीं भूलेंगे हम आपके साथ हैं, आपके परिवार के साथ है और उनके बच्चे का उनका परिवार का कुछ भी अगर कोई हिल्प हो तो हम तैयार हैं, हमेशा उनके परिवार के साथ खड़ा होना चाहता है पॉलिटिक्स में वाइलन्स सबसे खराबची सहता है और मैंने हमेशा एक बात बोला है कि पॉलिटिक्स पांच साल में एक बार आता है लेकिन जब सुसाइटी पॉलिटिक्स के नाम में बढ़ जाता है तो वो जब भाई-भाई से लड़ता है परिवार परिवार से लड़ता है तो वो सुसाइटी वापस एक नहीं होगा और जो हमारे प्रणजीत नमशुद्र के साथ हुआ करदा उनका हत्या ये इसका जवाब इलेक्शिन कमिशन को देना पड़ेगा जिसने कहा था जीरो वाइलेंस इसका जवाब प्रसाशन को देना पड़ेगा क्या हो रहा है यहाँ डिमोक्रसी में पबले का अधिकार है वो जिसको भी वोट करना चाहे वोट करें लेकिन आप किसी को मार के पीट के जान से मार के आप किसको दढ़ाना चाहते हैं अब कितनों को मारेगे एक को पांच को दस को पंदरा को लेकिन इसका जवाब तो पबलिक देगी यह पबलिक यह पुराना पबलिक नहीं है दढ़ की घर में बैठ जाएंगे अगर गुन्ड़ाए लोग निकल के शराब पी कर किसी को मार की कर ले यह पबलिक जानती है कि 16 तारिक फेबरी में किन ने किसके उपर अत्याचार किया किनों ने गुंडे का सहारा लेकर किन को दढ़ाया और पबलिक चुप चा बैठी है 16 तारिक को जब वोटिंग करेंगे तो वो जानते हैं कि वो किसको बाहर करेंगे तो यह जो पावर आपके अंदर है जो सता का गुरूर है प्लीज समझ लीजे यह पूरा जिंदगी नहीं रहेगा आपके साथ समझ लीजे कि आपने अगर एक प्रनजीत नमसुद्र को मारा तो हजार प्रनजीत नमसुद्र उठेंगे रहा इतिहास गवा है कि आप आवाज को जितना भी दवाने के कोशिश करोगे आवाज इतना ही इठेगा आज मैं आपसे और एक बात बोलना चाहता हूँ कि यह जो मैं दिल्ली में हूँ हमने मुलाकादवी की है और मेरा पॉइंट एकदम क्लियर है कि मैं अपने लोगों को जूत नहीं बोज़ाएं मैं यहां तक आया हूँ मेरे वोरियर्स मेरे गरीब गाउं में रहने वाले लोग उनके प्यार से उनके आशिवार से आज इलेक्शन के पहले मैं अपना डिमांड को छोड़के अपना लोगों को विश्वास को तोड़के मैं पावर में आने से जादा अच्छा होगा कि मैं मर जाओ लोगों का विश्वास तोड़ने से जादा अच्छा है कि मैं मर जाओ और मैं कॉंप्रिमाइज नहीं करूँ आदत हो गया है कि सब अंचुलिक पार्टी पिछले 40 साल से इलेक्षिन के पहले बड़े बड़े बात करते हैं इलेक्षिन के थोड़े दिन पहले अपना डिमांड को बंद करके बिना लोगों के बारे सोच के अलाइंस कर लेके मैं ऐसा इंसान है तो मेरे मुलाकात हुआ मैंने अपना बात रखा मैं आशा करता हूँ कि मेरा बात को सुना जाएगा अगर नहीं सुना जाएगा तो ठीक है मेरा किसी के साथ दुश्मनी नहीं है मैं अपने बलबूते में जो मेरा शमता है मैं उसके शम्ता में, आपके सपोर्ट से में पार करें। लेकिन अपने लोगों को जूट बोलकर मुझे पॉलिटिक्स में नहीं रहे। देखिए भगवान ने सब कुछ दिया, घर दिया, महल दिया, पैसा दिया। लेकिन एक चीज आपको खुद कमाना पड़ता है जिन्दगी में, वो है अच्छा नाव। और वो आप तभी कमा सकते हैं, जब आप अपने बूरे, अपने यूद, अपने मा, अपने बुरुई जो गाउ में बैटकर आशा कर रहा है कि बुबागरा कुछ करेगा हमारे लिए। उनको धोका देकर मैं, यह मैं नहीं कर सकता हूँ, यह मुझसे नहीं हूँ, बहुत लोग कह रहे थे उस दिन की यह तो पॉलिटिशन नहीं है, हाँ, मैं पॉलिटिशन नहीं हूँ, मैं दिल से अपना समाज का खल्यार करना चाहता हूँ, किसी के खिलाप भी नहीं हूँ, बहुत लोग बोलते हैं कि इनका डिमांड कॉमिनल है। मैं आपको एक बात बोलना चाहता हूं। आज तक मैंने किसी के खिलाफ कुछ नहीं करते हैं। Government of India उग्रवादी ग्रूप से बात करती है। Government of India वैसे पार्टी से बात करती हैं जो हिंदुस्तान में नहीं रहना चाहते हैं। Government of India उन लोगों से बात करते हैं जो देश के खिलाफ हैं। लेकिन हम जिनको Government of India गव्रूपरा के लोगों ने चुना हैं। उनसे बात करने में हिच्किचाती है। क्यों? आदत पढ़ गया है हमें हलका लेनी के लिए। और मैं अपने लोगों को मैं तुरूपरा में था तीन दिन। इतने लोग आए टिकेट मांगें। एक बात उनको क्लेली कहना चाहता हूं कि टिकेट के बारे बाद में सोचे बारे पहले सोचो। मैं फाइट करूँगा अपने लोगों के लिए। और अगर आपको अपने टिकेट के लिए फाइट करना है अपने लिए फाइट करना है तो मैं आपको क्लेली बोलना चाहता हूं हमारा समाज ऐसे गद्दार को विश्वास नहीं करेगा। ये फाइट आपका नहीं है ये फाइट हमारे गाउं का लोगों का है। ये फाइट आखरी तक चलेगा। मैं कॉंप्रमाइज नहीं करेगा। प्रनजीत नमशुद्र के फैमिली को हम लोग साहता करेंगे। और हर वोरियर बंगाली हो, मुसल्मान हो, तिप्रासा हो, मनिपूरी हो, आदिवासी हो। मेरा YTF वोरियर को मैं मेसेज दे रहा हूं। आपका कर्तव्य बनता है आज से कि हमारे जो कमजोर लोग हैं उनका रक्षा करने के लिए। जगड़ा मत करो, वाइलेंस मत करो, लेकिन प्रोटेक्शन जरूर दो। हम अपने गाउं में अपने कमजोर लोगों का सुरक्षा करने। लाइन हम भाइ, खुलूंखा, धन्यवाइ